आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे दोस्तों Ingvar Kamprad की। देखिए, आपको पता है कि मैंने बहुत सारे एंटरप्रेन्योर्स की बायोग्राफी रिव्यू की। अब तो मुझे भी नहीं पता कि मैंने कितने एंटरप्रेन्योर्स की बायोग्राफी रिव्यू की है। बहुत सारे लेक्चर्स अवेलेबल हैं। जेफ बेजोस हो गए, बिल गेट्स हो गए, स्टीव जॉब्स हो गए, वॉरेन बुफे हो गए, रतन टाटा हो गए। इधर भारत की अगर बात करें तो विजय शेखर शर्मा हो गए, सचिन बंसल, बिनी बंसल, जैक मा, और भी दोस्तों नारायण मूर्ति, अजीम प्रेमजी, इन सबकी बायोग्राफी अवेलेबल है। ठीक है, आनंद महिंद्रा, बहुत लिस्ट बहुत लंबी है। आप इन बायोग्राफीज को इसलिए देखिए क्योंकि इसमें मैंने आइडियाज बताए हैं, इनके आइडियाज क्या हैं, ठीक है, किस तरीके से ये सक्सेस हुए, है ना, विजन क्या है इनका, तो आप देखिएगा जरूर। जिसको भी बिजनेस शुरू करना है, स्टार्टअप शुरू करना है, वो तो जरूर ये सारे लेक्चर सुने। ठीक है, तो उसी में हम आज बात करेंगे Ingvar Kamprad की। आपने IKEA का नाम सुना है? बिल्कुल सुना ही होगा। फर्नीचर में ये दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी है। इनके स्टोर से देख लीजिए आप, स्टोर देख के ही दिमाग खराब हो जाता है। स्टोर क्या, ये लोग महल बनाते हैं, इतना खूबसूरत स्टोर्स है दोस्तों कि क्या बता। कुछ पिक्स मैंने लगाई है, दिखाऊंगा। बहुत ही गजब, बहुत ही बड़ी कंपनी। और Ingvar Kamprad की बात करें, बहुत ही हम्बल बिगिनिंग से, मतलब इनकी बहुत हम्बल बिगिनिंग रही है, बहुत ही छोटी सी जगह से इन्होंने शुरू किया। इन्होंने अपनी कंपनी को अपनी कंपनी को ओपन किया ही नहीं। ओपन करने का मतलब है कि इनकी कंपनी स्टॉक एक्सचेंज में आपको नहीं मिलेगी, है ना। इन्होंने शेयर्स नहीं पब्लिक किए, उसके बावजूद इतनी ऊंचाइयों पे गई है। ब्लूमबर्ग के हिसाब से दुनिया के आठवें सबसे अमीर इंसान है। अभी कुछ ही साल पहले इनका देहांत हो गया। तो आज हम इनके बारे में जानेंगे, प्रॉब्लम्स को कैसे डील करते हैं। इनका मानना था कि लोगों की प्रॉब्लम्स को खत्म मत करो, लोगों को ही चेंज कर दो। लोगों की प्रॉब्लम्स को क्यों बदल रहे हैं, लोगों को ही चेंज कर दो ना। लोगों का लाइफस्टाइल समझ लो, मार्केट के हिसाब से चीजें करते थे, इसीलिए इतने सक्सेस हुए। तो आज हम इनकी बायोग्राफी देखेंगे। आप सोचते होंगे ये IKEA का फुल फॉर्म क्या है। I K stand for Ingvar Kamprad. E जो है, जो जहां पे ये पले बढ़े, जिस फार्म हाउस में पले बढ़े, एल्मीटेराड, ऐसे ही कुछ नाम था उसका। और ए जो है आगुनियार, जिस गांव में इनका जन्म हुआ। तो ये फुल फॉर्म है IKEA का। ठीक है, sweden से आते हैं ये, स्वीडिश हैं ये। ठीक, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सिड को रिकनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है। दोनों ही जगह पर की पीडीएफ ले सकते हैं, सवाल भी पूछ सकते हैं। गौरव सर ने कमाल की किताब लिखी है फेलियर टू ट्रायम्फ, आप इसको StudyIQ की वेबसाइट से प्ले बुक करिए। StudyIQ का ऐप आया है, आप इसको डाउनलोड करिए। मैंने बहुत सारे कोर्सेज लिए हैं, हमारे यूपीएससी का स्मार्ट कोर्स अवेलेबल है। ट्विटर पे मैं आ गया हूं, ये रही मेरी आईडी, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम इनकी बात करें, ओ गॉड, मैंने बर्थ डेट नहीं लिखी, कोई बात नहीं। इनका जन्म 30 मार्च 1926 को हुआ था, 1926 में जन्मे थे ये। ठीक है, कंप्राड की बात करें, इनके पिताजी थे फियोडोर कंप्राड और इनकी माताजी बेरता।
अब इनके पिताजी जर्मन थे, इनकी माताजी स्वीडिश थी, ठीक है। इनकी जो फैमिली थी, इनके पिताजी जो थे वो जर्मनी से माइग्रेट किए थे, ठीक है, और फिर उसके बाद sweden में आके बसे। अच्छा परिवार था इनका, ऐसा नहीं है कि बहुत गरीब थे, अमीर तो नहीं कह सकते, लेकिन हाँ ठीक ठाक परिवार था, अपर मिडिल क्लास था। इनके इनके जो फैमिली थी उनके पास फार्म हाउस था, ठीक है, और जो इनका शुरुआती जीवन है ये इस फार्म हाउस में पले बढ़े। बहुत सारी यादें हैं ingvar kamprad की। छह साल की उम्र से ही दोस्तों इनको पता चल गया था कि इनको करना क्या है, ठीक है। छह साल की उम्र से ही, पांच साल के जब ये थे तब तो ये माचिस बेचने लगे। इनको पता था कि घर में माचिस की जरूरत होती है। सिर्फ पांच साल कैसे हो सकता है? मतलब कभी-कभी मैं सोचता हूं कि इतनी कम उम्र में कैसे इतनी समझदारी आ सकती है, लेकिन समझदारी आई। उसका रीजन ये था कि जब सिचुएशन बदलती है तब आपको उस हिसाब से भी बदलना होता है, ठीक है। तो कुछ बच्चे बहुत जल्दी मैच्योर हो जाते हैं क्योंकि परिवार की सिचुएशन ऐसी होती है। अब ऐसा था कि आपको पता ही है कि उन्नीस सौ नाइनटीन ट्वेंटी नाइन से डिप्रेशन शुरू हो गया, ग्रेट डिप्रेशन 1930। तो ग्रेट डिप्रेशन में दोस्तों ये बहुत ही खराब वक्त था। मैं आपको बस एक इंसिडेंट से ये मतलब एक स्टोरी बताता हूं। स्टोरी क्या मतलब लोगों की उस समय क्या हालत थी आपको इस चीज से पता चल जाएगा कि लोग जो है वो थोड़ा सा हटके चलते थे, रोडों के बीच में चलते थे, रोड के साइड में नहीं चलते थे। पता है क्यों? क्योंकि उनको लगता था कि ऊपर से सुसाइड कोई कर लेगा और मेरे सर के ऊपर गिरेगा, ऊपर से कूदेगा सुसाइड करने के लिए और मेरे सर के ऊपर गिरेगा तो मैं मर जाऊंगा। तो लोग इतना ज्यादा परेशान थे, जॉब्स थी नहीं, बड़े बड़े बिजनेसमैन रातों रात गरीब हो गए, बैंकरप्ट हो गए, रातों रात सड़क पे आ गए। चाहे वो एक्टर हो, चाहे फोटोग्राफर हो, चाहे एंटरप्रेन्योर हो, सब के सब गरीब हो गए, किसी के पास पैसा नहीं था, ठीक है। एक के बाद एक बैंक कोलैप्स हुए, स्टॉक मार्केट पूरा क्रैश हो गया, पैसे की कीमत ही नहीं रही। पैसे की वैल्यू स्टॉक मार्केट से डिफाइन होती है, ये आपको पता ही है, ठीक है, और वर्ल्ड मार्केट से। तो जब मार्केट ही चला गया तो पैसा गया, तो बहुत बुरा पीरियड था। उसके बाद फ्रैंकलिन डिलानो रूजवेल्ट आए, चार बार अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे, ठीक है। उसके बाद अमेरिका में राष्ट्रपति के टर्म को घटा के दो बार कर दिया था, ठीक है। तो वो न्यू डील पॉलिसी लेके आए, क्योंकि अमेरिका से ग्रेट डिप्रेशन आया था ना, और वो पूरे यूरोप में फैल गया, पूरी दुनिया में फैल गया, ठीक है, क्योंकि तब हम कनेक्ट हो सके थे, हो चुके थे ऑलरेडी। पहले क्या था, एक इंसान डूबता था तो एक ही डूबता था, अभी क्या है कि एक डूबेगा तो सब डूबेंगे, ठीक है। तो गरीबी बहुत ज्यादा थी, तो इनके इनका परिवार भी इसी गरीबी के चपेट में आया, ठीक है। तो पता था कंपराड को कि मुझे अपनी फैमिली को सपोर्ट करना है, तो ये क्या करते थे, ये पैसा कंट्रीब्यूट करने के लिए माचिस बेचते थे। छोटे थे उस समय, माचिस बेचते थे, ठीक है। और इनको पता था कि खेती से ज्यादा हमको नहीं मिल पाएगा। स्वीडिश प्रोविंस स्मालैंड में रहते थे ये, और वहां पे ज्यादातर लोग खेती कर रहे थे क्योंकि बिजनेस हो गए बंद। लेकिन कंपराड को पता था कब तक खेती करेंगे, farming was it enough to survive.
तो there has to be another alternative. तो उस अल्टरनेटिव को खोजने के लिए कंप्राड ने माचिस बेचना शुरू किया। और पता है इन, इनकी पहली कस्टमर कौन थी? कस्टमर को, देखिए कोई भी एंटरप्रेन्योर है, कॉमन चीज आपको यह मिलेगी कि कस्टमर भगवान है। जो एंटरप्रेन्योर कस्टमर बेस्ड प्रोडक्ट निकालता है वो बहुत सक्सेसफुल होता है, समझ रहे हैं? तो इनकी जो पहली कस्टमर थी वो इनकी दादी जी थी। इनकी दादी ने इनसे माचिस खरीदी थी, फ्री में नहीं बेची थी अपनी दादी जी को, पैसे लिए थे, समझ रहे हैं? तो ये चीज है। उसके बाद हम देखते हैं कि इन्होंने माचिस बेची, फिर उसके बाद इनको ये लगा जब और बड़े हुए ये कि देखो ठीक है माचिस तो ठीक है, लेकिन अभी क्रिसमस आ रहा है और भी चीज हम बेच सकते हैं, ठीक है। तो क्रिसमस कार्ड्स भी बेचे इन्होंने, मैगजीन्स भी बेची, गार्डन सीड, सब कुछ बेचा इन्होंने जिससे पैसा आ सके, ठीक है। उस समय जो फार्मर्स थे उनके पास फिशिंग राइट्स नहीं थे, जिनके पास, जिनको फिश चाहिए थी, ठीक है। तो इसमें भी इन्होंने अपना हाथ, हाथ आजमाया। तो ये सब कुछ किया इन्होंने। शुरू में तो ऐसे ही चलता रहा, इधर उधर बिजनेस करते रहे। अल्टीमेटली दोस्तों जब ये कॉलेज में गए, जब ये पढ़ाई करने गए, वहां पे इनकी किस्मत चमकी, वहां पे इनको बहुत बड़ा आइडिया आया और 1943 में, 1943 में फिर IKEA का जन्म हुआ, ठीक है। इससे पहले दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि क्रिसमस कार्ड्स और इधर उधर के बिजनेस करते थे। फिशिंग राइट्स में दोस्तों ऐसा था कि फार्मर्स के पास उस समय फिशिंग राइट्स थे नहीं, ठीक है। तो ये क्या करते थे, इंगवार ने अपने पिताजी को बोला कि हम एक काम करते हैं, हम नेट्स खरीद लेते हैं, ठीक है, और नेट्स खरीद लेते हैं जो फिशिंग नेट्स होते हैं, ठीक है, ये जाल खरीद लेते हैं और इसमें मछलियों को फंसाते हैं और उसके बाद जिन फार्मर्स को मछलियों की जरूरत है उनको बेच देते हैं। पिताजी ने बोला यार गड़बड़ है, कहीं दिक्कत ना हो जाए, लेकिन पिताजी को उन्होंने समझा लिया कि नहीं नहीं हम ये करते हैं और कोई गड़बड़ नहीं होगी, ठीक है। तो उसके बाद खूब पैसा इन्होंने और इनके पिताजी ने कमाया और जो इनकी अर्निंग्स होती थी ना, ये एक सिगार बॉक्स में रखते थे, गुल्लक टाइप की होती है ना, उसमें रखते थे। फिर दोस्तों हम देखते हैं कि इनको बोर्डिंग स्कूल भेज दिया गया 1940 में, लेकिन जब ये 17 साल के थे, जब अपना ग्रेजुएशन कर रहे थे 1943 में, तो इनको चाहिए था, ये बड़ा सोच रहे थे और इनको अपना बिजनेस शुरू करना था। शुरू में तो IKEA ये नाम जो है 1943 में IKEA बन गया था, लेकिन शुरू में ये फर्नीचर्स नहीं बेचते थे, ठीक है। शुरुआत में ये बिल्कुल फर्नीचर्स नहीं बेचते थे। शुरुआती इनकी बहुत ही हम्बल हुई थी। ये तो अगर शुरुआत की बात करें तो ये तो पेन्स बेचते थे, ठीक है, पेन्स जो थे और जो स्टेशनरी का सामान होता था वो सब बेचते थे, वॉचेस हो गई, पेन्स हो गए। लेकिन बाद में इनको समझ में आया कि फर्नीचर्स ये बहुत ज्यादा प्रॉफिटेबल है। पैसे नहीं थे बिजनेस शुरू करने के लिए, बट इनके पिताजी ने इनको पैसे दिए, हेल्प की और 1943 में फिर IKEA का जन्म हुआ। आप बिजनेस माइंड इनका इतना तगड़ा था कि बोर्डिंग स्कूल में भी ये अपने बेड के नीचे पेन्स रखते थे, वॉच रखते थे, वॉलेट्स, बेल्ट, ताकि जिसको जरूरत होती थी ये बेच देते थे।
कमाल, मतलब दिमाग देखिए आप, है ना। हम लोग जाके पढ़ेंगे लेकिन ये सबका ख्याल रख रहे हैं कि आ जाओ, तुमको जब जरूरत है मुझसे आके ले जाओ। स्कूल में भी ये चल रहा था। हम लोग अगर कॉलेज में ऐसा कुछ करने लगे कि यार हमारे दोस्त अगर मैं अगर ऐसा बेचता तो मुझे पकड़ के मारते कि फ्री में तो मुझे क्यों बेच रहे हो। वहां पे जो इनके क्लासमेट्स थे उनकी भी दाद देनी पड़ेगी कि वो पैसा दे देते थे, हम लोग के दोस्त तो पैसा नहीं दे, ऊपर से मारे। और तो अब हम ये देखते हैं कि जो IKEA, यहां से आई मतलब इनकी शुरुआत हुई उन्नीस सौ तिरालीस में IKEA बन गई और बहुत जल्द इन्होंने सोचा कि अब कहीं और इन्वेस्ट करना होगा, ठीक है। पेन्स, ठीक है, पेन्स और ये सब बेच रहे हैं जो इधर सारी चीजें हैं, लेकिन कुछ ऐसी चीज हमको देखनी होगी जिससे हमको बहुत प्रॉफिट आए। और उस समय वर्ल्ड वॉर टू खत्म हुआ था, स्वीडिश गवर्नमेंट जो थी वो बहुत सारे हाउसेस बना रही थी, है ना, और हाउसेस के लिए, हाउसेस बनाने के लिए वो लोन्स भी दे रही थी। यहां पे इनको आइडिया आया, घर तो होंगे ही और घर में फर्नीचर्स होंगे, ठीक है। अब यहां पे फर्नीचर्स मैं प्रोवाइड करा दे रहा हूं, फर्नीचर्स मैं प्रोवाइड करा दे रहा हूं, और फर्नीचर्स को वहां से इंगवार ने बनाना शुरू किया, ठीक है। और उस समय फर्नीचर जो थे वो बहुत बड़े-बड़े होते थे, तो उन्होंने अपना दिमाग लगाया, इन्होंने दिमाग लगाया कि हम फर्नीचर्स को ऐसा बनाएंगे कि एक कार में भी फर्नीचर फिट हो जाए। भाई ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसा आप असेंबल कर सकते हैं, जब जरूरत हो आप डीअसेंबल करिए और जब आप घर पहुंचे तो असेंबल करिए। होता है ना, आज के फर्नीचर्स देखे तो पेच लगे होते हैं, अलग-अलग पार्ट्स, मतलब फर्नीचर के सारे पार्ट्स अलग हो जाते हैं, आप उसको बैग में रख सकते हैं और जैसे ही घर पहुंचे आप उसको, अ, मतलब दोबारा असेंबल कर लीजिए, पेच लगा के और सब कुछ पूरा टाइट करके, सारे स्क्रूज टाइट करके। तो यही आइडिया आया। इन्होंने बोला कि हम एक ऐसे फर्नी-, हम ऐसे फर्नीचर्स बनाएंगे जो इजी अफोर्डेबल हो और यहां पे जो कस्टमर्स को डिलीवरी का पैसा नहीं देना पड़े, क्योंकि फर्नीचर बहुत बड़े होते थे तो डिलीवरी का भी पैसा लगता था, तो डिलीवरी का पैसा ना देना पड़े, पैसा बच जाए, इस तरीके के फर्नीचर बनाओ। और उसके बाद धीमे धीमे 1948 के बाद से दोस्तों sweden के जो स्मॉलैंड है, घर घर में ये फर्नीचर सप्लाई करने लगे और ये बिजनेस इनका चल पड़ा, ठीक है। इन्होंने अपने प्रोडक्ट्स निकालने शुरू कर दिए। जो लोकल मैन्युफैक्चरर्स हैं, लोकल मैन्युफैक्चरर्स दोस्तों, अच्छा वर्ल्ड वॉर टू के बाद जो है वो sweden गव-, स्वीडिश गवर्नमेंट जो थे, थी वो घर बना रही थी। कंपटीशन उस समय बहुत ज्यादा था, क्योंकि घर, घर के अंदर फर्नीचर्स तो चाहिए ना, बेड चाहिए, अलमारी चाहिए, ठीक है, वो सब चाहिए, तो कंपटीशन बहुत ज्यादा था। कंपटीशन इतना ज्यादा था तो लोकल मैन्युफैक्चरर्स आपको क्यों सपोर्ट करें, ठीक है, क्योंकि कंपराड यहां पे बैठ के थोड़ी ना बनाएंगे फर्नीचर, उनको तो चाहिए ना कहीं से। उन्होंने बोला कि हम एक काम करो कि आप मुझे सप्लाई करो, जो फर्नीचर्स हैं आप मुझे सप्लाई करो। मैन्युफैक्चरर्स को बोला मैं आपको दुगना प्रॉफिट दूंगा, आप कॉस्ट कम रखो और मेरे हिसाब से फर्नीचर बनाओ, ठीक है।
अब जब ऐसा हुआ, Ingvar Kamprad ने, ये तो बोलते हैं Ingvar Ingvar Kamprad, ये इन्होंने हमेशा बोला है कि innovation is the key to success. तो इस तरीके के जब नई तरीके के फर्नीचर आए, कोई कार में ले जा रहा है, इनफैक्ट दोस्तों मोटर बाइक पे भी आप फर्नीचर ले जा सकते थे। आप विश्वास कर सकते हैं कि आप एक सोफे को क्या मोटर बाइक पे ले जा सकते हैं? इम्पॉसिबल। लेकिन ऐसे फर्नीचर बनाए कि लोग इसको उठा के ले जाते थे, डिलीवरी फी बचती थी, ये पैसा एक्स्ट्रा पैसा जो है वो लोगों का बचने लगा। और ये जो फर्नीचर है ये बहुत बड़ा हिट हो गया 1951 में। और उसके बाद उन्नीस सौ तिरपन में इन्होंने अपना शोरूम खोल दिया, इतना प्रॉफिट कमाया इन्होंने, और मोनोपोली एक तरीके से फर्नीचर बिजनेस में आ गई इनके पास। बट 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 अब प्रॉब्लम शुरू होगी। प्रॉब्लम यह है कि जो कंपिटेटर्स थे, जो दूसरी बिजनेस कंपनीज थी, वो चिढ़ने लगी, है ना। उन्होंने बॉयकॉट कर दिया IKEA को कि बहुत पैसा कमा रही है, और पूरा इन्होंने मार्केट बिगाड़ के रख दिया। देखिए, अगर कोई ऐसा प्रोडक्ट आ रहा है जिसकी कॉस्ट डाउन होती है और वो बहुत अच्छा है, उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है, तो लोगों को तो वही चाहिए ना जो अच्छा होगा, तो उससे मार्केट बिगड़ जाएगा। अगर कोई चीज सौ रुपए में बिक रही है, फिर एक ऐसी इंसान आ गया जो वही चीज सत्तर रुपए में बेच रहा है अच्छी क्वालिटी में, तो लोग सत्तर रुपए वाली चीज खरीदेंगे। लोग क्वालिटी को प्रेफरेंस देते हैं, यही स्टीव जॉब्स बोलते थे, ठीक है, कि क्वालिटी अच्छी रखो, अपने आप हिट हो जाएगा सब कुछ। तो ये क्वालिटी को कम दामों में बेचते थे, लोग खरीदते थे, मोनोपोली इनकी होती जा रही थी। बाकी जो मैन्युफैक्चरर्स थे अब वो इनसे चिढ़ने लगे। उन्होंने बोला कि यार ऐसा तो चलेगा नहीं, तो उन्होंने सबको ये बोला, ठीक है, पहले तो लोकल मैन्युफैक्चरर्स को इन्होंने मनाया कि सारा सामान बेचना बंद कर दो। प्रेशर में लोकल मैन्युफैक्चरर्स जो थे उन्होंने सारा सामान बेचना इनको बंद कर दिया। ऊपर से बोला कि बॉयकॉट IKEA। अब बड़ी दिक्कत, क्या करें? इन्होंने फिर ऐतिहासिक डिसीजन लिया। जब बहुत ज्यादा कंपटीशन होता है तो फिर इनोवेशन आता है। इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये ईस्टर्न यूरोप में चले गए, ये पोलैंड में चले गए, ये सोवियत चले गए, वहां पे ये मैन्युफैक्चर करवाने लगे, ठीक है। जो इनके डिजाइन्स थी, जो इनोवेशन था, जो इनके प्रोडक्ट्स थे, वो वहां से मैन्युफैक्चर होके आते थे। इससे हुआ क्या कि वो सब सोशलिस्ट कंट्रीज थी, वहां पे लेबर्स बहुत ज्यादा थे और एफिशिएंट लेबर थे। उससे हुआ क्या, एक तो पैसा कम लगा, मैन्युफैक्चरिंग का पैसा कम लगा, लेबर कॉस्ट कम लगी। तो ये जो कंपटीशन की वजह से इनको परेशानी झेलनी पड़ी, प्रॉब्लम्स आई, उससे इनका प्रॉफिट और ज्यादा डबल हो गया, क्योंकि इन्होंने एक ऐसा मार्केट ढूंढ लिया जहां से खूब ज्यादा प्रॉफिट आया। समझ रहे हैं, मैन्युफैक्चरिंग जो है ये सोशलिस्ट कंट्री से होती थी, ईस्टर्न यूरोप की जो थी, पोलैंड से मेनली, ठीक है। और 1974 में खुद भी स्विट्जरलैंड शिफ्ट हो गए, खुद भी स्विट्जरलैंड चले गए, जो कि 2014 तक रहे। उसके बाद रेस्ट इज हिस्ट्री. एक के बाद एक IKEA ने स्टोर्स खोले अपने और बहुत ज्यादा प्रॉफिट कमाया दोस्तों, बहुत ज्यादा प्रॉफिट कमाया।
दूसरी चीज दोस्तों, एक चीज ये और बोलते हैं कि हमेशा पैसा रिजर्व में रखना चाहिए। अगर हम बात करें कंप्राड की, तो कंप्राड जो है उनकी ये रेपुटेशन है कि वो बहुत ही कंजूस हैं, है ना। अब यहां पे दो चीजें हैं, कंप्राड भले ही कंजूस हो लेकिन यूनिसेफ की जो बहुत सारे यूनिसेफ के प्रोग्राम चलते हैं, डब्ल्यू एच ओ के प्रोग्राम चलते हैं, और खुद भी फिलैंथ्रोपी जो इंसानियत के काम होते हैं ना, उनमें बहुत ज्यादा एक्टिव है, ठीक है, याद रखिएगा। डब्ल्यू एच ओ को फंडिंग कहां से आती है, आपने कभी सोचा है? डब्ल्यू एच ओ को सबसे ज्यादा फंडिंग अमेरिका करता है, उसके बाद पता है कौन करता है? आप अक्सर सोचते होंगे कि बड़े-बड़े एंटरप्रेन्योर्स इनका पैसा जाता कहां है, फिलैंथ्रोपी बोलते रहते हैं लेकिन पैसा कहां खर्च करते हैं? इन ऑर्गेनाइजेशंस को देते हैं। मिलिंडा और गेट्स Foundation जो है, बिल गेट्स की और उनकी वाइफ मिलिंडा की जो Foundation है, ठीक है, डब्ल्यू एच ओ की जो 10% फंडिंग है वो वहां से आती है, सेकंड सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है, ठीक है। और वो जो फंडिंग है डब्ल्यू एच ओ के पास जो पैसा आता है वो पैसा वो कहां लगाता है? अफ्रीका में लगाता है, जहां पे हेल्थ सर्विसेज है ही नहीं, वॉर टॉर्न कंट्रीज में लगाता है। अब अगर इतना अच्छा काम करेंगे तो भाई हिंदुइज्म की तो फिलॉसफी है, हिंदुइज्म की क्या यूनिवर्सल फिलॉसफी है, जैसा आप करोगे वैसा आपको मिलेगा। तो कंप्राड ने भी ये सारी चीजें की, लेकिन कंजूस बहुत थे। ये बोलते थे पैसा वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए इतना, और पैसा रिजर्व में भी होना चाहिए। अगर आप पैसा कमा रहे हो, 10 रुपए कमा रहे हो, आठ, पांच रुपए रिजर्व करो, बाकी 5 रुपए खर्च करो, 10 के 10 मत खर्च कर दो। ओल्ड वॉल्वो चलाते थे, इनके पास बहुत पुरानी कार थी, सबवे यूज करते थे, ठीक है, जो ट्रांसपोर्ट, जो गवर्नमेंट ट्रांसपोर्ट होता था वो यूज करते थे। इतना पैसा था, दुनिया के 8वें सबसे अमीर इंसान, आप उनसे क्या ये एक्सपेक्ट करेंगे कि वो एक पुरानी सी कार चला रहे हो, पुराना सा सूट पहन रहे हो, सबवे यूज कर रहे हो? नहीं, बट ये करते थे, यही इनकी काबिलियत थी। जब भी बाहर जाते थे बहुत सस्ते होटल्स में ठहरते थे, और ये भी बड़ा इनके बारे में फेमस था कि जब ये बाहर में जाते थे तो वहां पे ड्रिंक्स नहीं लेते थे, बल्कि बाहर आके ड्रिंक्स पीते थे, सस्ती ड्रिंक्स। हम लोग भी ऐसा कभी कभी करते हैं कि कभी कभी होटल जाते हैं, अरे बाप रे कोल्ड ड्रिंक तो यार 50-60 रुपए की, वैसे बेटा कोल्ड ड्रिंक मत पिया करो, कोल्ड ड्रिंक जहर है, सब पूरे बॉडी को खराब कर देगी, कोल्ड ड्रिंक बिल्कुल मत पिया करो। तो अगर कुछ भी हम ड्रिंक्स लेते हैं, कोई आइसक्रीम हो गई, अरे बाप रे 100 रुपए 150 रुपए, अरे छोड़ो बाहर यही 30 रुपए में मिल जाएगी। कॉर्नेटो यहाँ पे या जो कप है, जो स्कूप होता है वो इतना महंगा मिल रहा है, बाहर आराम से तीस तीस चालीस रुपए की खाएंगे, वही कंपराट करते थे, है ना। तो इनके ऊपर ये आरोप तो लगता है कि काफी कंजूस थे, लेकिन ऑन द अदर हैंड बहुत ज्यादा फंडिंग करते थे ये, फिलैंथ्रोपी वर्क्स में बहुत ज्यादा इन्वॉल्व रहते थे। और ये बोलते थे कि हमेशा इतना पैसा आपके पास रिजर्व में होना चाहिए। IKEA की ये पॉलिसी है कि वो 50 कम से कम 14% वो पैसा जो है रिजर्व में रखती है। वैसे IKEA ये जो डच ट्रस्ट है, ठीक है, इनका जो ऑफिस है वो नीदरलैंड में है, आपको बता दूं। तो जो ट्रस्ट है वो इनकी पूरी फैमिली कंट्रोल करती है। इन्होंने बाहरी हस्तक्षेप नहीं रखा, इन्होंने अपनी अपनी कंपनी को कभी पब्लिक किया ही नहीं, शेयर्स नहीं बेचे। उनको पता था ना, अक्सर यही गलती करते हैं भाई, भारत में कंपनी क्यों डूबी? डूबी इन द सेंस कि भारत में जो ओरिजिनल फाउंडर्स थे उनका कंट्रोल चला गया। सचिन बंसल, बिनी बंसल ने फ्लिपकार्ट कितनी मेहनत से बनाई थी बुक बेच बेच के, उसके बाद क्या हुआ, पब्लिक कर दी, फिर उन्हीं की कंपनी ने उनको निकाल दिया।
ठीक है, बाहर के जो इन्वेस्टर्स हैं उनका दबाव ज्यादा हो गया, जाहिर सी बात है ना, अगर आप कंपनी की शेयर्स बेचेंगे तो बाहरी दबाव हो जाएगा, बाहर का टेक ओवर हो जाएगा, फिर आपकी बात नहीं सुनी जाती है। यही विजय शेखर शर्मा के साथ हुआ है ना। तो ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। यहां पे यही चीज कंप्राड ने नहीं करने दी, दिमाग लगाया उन्होंने, पब्लिक की नहीं अपनी कंपनी को, और जो कंट्रोल है इनकी फैमिली के पास है, ठीक है। 50% रेवेन्यू हमेशा ये रिजर्व रखते थे, 50%। एक बार इनके स्टोर में आग लग गई थी। अब इनका जो स्टोर है उस समय नाइनटीन एटीज था कि नाइनटीन नाइंटीज का, मतलब एग्जैक्ट तो नहीं मालूम, लेकिन उस समय इतना मतलब स्टोर जो है, जो आई के ये स्टोर बनाती है, करोड़ों रुपए खर्च करके बनाती है, और उस समय करोड़ों रुपए बहुत मतलब काफी बड़ी बात होती थी, ठीक है। तो इतना रुपए खर्च करके स्टोर बनाया, उसमें आग लग गई। अब जब आग लग गई तो इनके पास पैसा रिजर्व में था, इसलिए ये कोप अप कर पाए, वरना तो इनकी हालत खराब हो जाती। तो यही बोलते हैं कि हमेशा पैसा रिजर्व में होना चाहिए, पैसा आए कुछ पैसा खर्च करो, लेकिन 50 टू 60% रिजर्व में रख लो, ताकि वक्त आने पे वो काम आ सके। और बहुत बड़ा लेसन है ये, ओके। तो ये चीज है। अब दोस्तों IKEA की बात करें दोस्तों, तो ये बहुत बड़ी कंपनी है। फर्नीचर क्या, आप तो स्मार्ट होम भी प्रोवाइड करती है। आपका घर बना रहे हैं आप, IKEA से संपर्क करिए, आपके घर के इंटीरियर को बदल के रख देगी। ऐसे ऐसे चीजें, स्मार्ट किचन, स्मार्ट बेडरूम, सब स्मार्ट होम पूरा, ठीक है। फर्नीचर की सप्लाई फूड मार्केट्स में, कॉर्पोरेट का स्ट्रक्चर्स, कॉर्पोरेट की बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स कैसी होगी भाई, कॉर्पोरेट में जो ऑफिस होते हैं उसमें तो फर्नीचर के बिना तो 80 टू 90% तो फर्नीचर ही होते हैं, टेबल्स होती हैं, चेयर्स होती हैं, मीटिंग भी राउंड टेबल बड़ी सी होती है, तो वो कैसा होना चाहिए वो सब IKEA प्रोवाइड करता है, ठीक है। Billions and billions of dollars का इनका टर्नओवर है। 2018 में, 27 जनवरी 2018 में इनका देहांत हुआ। इनके ऊपर आरोप भी दोस्तों लगे थे, ये मैं बता दूं, कंट्रोवर्सी हो गई थी। इन्होंने अपनी किताब लिखी है हिस्ट्री ऑफ IKEA, ठीक है। उसमें इन्होंने बताया है, दो चैप्टर्स उन्होंने लिखे हैं, माई मिस्टेक्स, ठीक है, मेरी गलतियां क्या थी। तो उन्होंने 1994 में क्या हुआ था, ये फासिस्ट की तरफ, फांसीवाद की तरफ चले गए थे, ठीक है। जो प्रो नेजीज थे, जो नेजिज्म को सपोर्ट करते थे, उस ग्रुप से जुड़ गए थे। तो इनकी बहुत ज्यादा कंट्रोवर्सी हुई थी इसके लिए, बहुत ज्यादा क्रिटिसिज्म भी हुआ था। लेकिन बाद में इन्होंने ये माना कि वो मेरी बहुत बड़ी गलती थी, ठीक है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। तो ये चीज है। 2018 में इनका देहांत हुआ दोस्तों। कमाल के इंसान, ब्लूमबर्ग के हिसाब से आठवें सबसे अमीर इंसान। ये देख लीजिए, ये स्टोर है कि क्या है, ये 5 स्टार होटल भी ऐसे नहीं होते होंगे। इतना खूबसूरत स्टोर बनाया है। और ब्लू, ब्लू कलर तो वैसे ही बहुत अट्रैक्टिव होता है, वो आपको तुरंत अट्रैक्ट करेगा। आप देख सकते हैं ऐसे स्टोर होते हैं, सारे स्टोर ऐसे ही आपको मिलेंगे। ये अंदर का, ये अंदर का नजारा है। अब तो आपने देखा होगा, वैसे मॉल्स में तो अब आपको दिख ही जाएंगे, ठीक है, IKEA और सब तो दिख ही जाएगा, ठीक है। स्मार्ट होम जो है ये भी देख लीजिए, एक और तस्वीर, अलग अलग देखिए किस तरीके के नए नए फर्नीचर्स हैं, नए नए बेड्स हैं, है ना।
तो ये कहानी थी Ingvar Kamprad. आई होप आपको पसंद आई होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं और एंटरप्रेन्योर्स की बायोग्राफी कवर करूं जो मैंने नहीं कवर की है, एक बार चेक जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। किसी भी बायोग्राफी की रिक्वेस्ट करने से पहले आप एक बार उसको चेक कर लिया कीजिए, क्योंकि दोस्तों मैंने सात आठ सौ से ज्यादा बायोग्राफीज कवर की हैं, ठीक है। तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए जिसकी बायोग्राफी मैंने नहीं कवर की हो। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.